विजय दश्मी दशेहरा का पर्व नवरात्रों में नौ दिन तक मादुर्गा के नौ रूपों की आराधना के तुरंत बाद दस्वे दिन मनाया जाता है आश्विन माहा शुकल पक्ष की दश्मी तिथी को भगवान शुरी राम ने आज ही के दिन चौधें वर्ष बनवास की अवधी में रावन का वद किया और लंका पर विजय प्रात की थी अतहे शुरी राम की शक्ति उपासना एवं मा भगवती का एक नाम विजया होने के कारण और लंका पर प्रभु राम की विजय के प्रतीक इस पर्व को विजय दश्मी के नाम से भी जाना जाता है रावन के दस जिर मनुष्य की दसों इंद्रियों के प्रतीक हैं मन और दसों इंद्रियों के अधीन होने के कारण मनुष्य धर्मपत से विचलित होकर काम, क्रोध, लोब, मोह, एहंकार, इर्शा, द्वेश, चोरी, हिंसा, पापाचार में प्रवित होता है नौ दिनों तक पूजा, ध्यान, व्रत, उप्वास और सैयम नियम पूर्वग माता के आराधना करने से भक्त के भीतर दैविय शक्ती का संचार होता है इश्वर भोध और दैविय शक्ती से संपन व्यक्ति, मा की आराधना और समय के सच्चे सत्गुरु से प्राप्त, स्वासों में समाहित अव्यक्त शब्द ब्रह्म की साधना से मन और अपनी दसों इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने में सफल हो जाता है ततपश्चात इस लोक में शान्ति, सद्भाव, प्रेम का संभाहक और आत्मज्यानी होकर विच्रन करता है तथा अंतकाल में ध्यान साधना करते करते अंत तह मोक्ष को प्राप्त कर लेता है वस्तुते है दशहरा पावन पर्व का यही सच्चा आध्यात्मिक अर्थ है